नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Janta Junction. पंचायत चुनाव को लेकर अब सारा सस्पेंस खत्म हो चुका है। पिछले कई दिनों से कई तरह की अटकलें लगाई जा रही थी, कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन अब सब कुछ साफ साफ हो गया। बता दें, नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की बैठक में सत्रह प्रस्तावों को मंजूरी दी गई, जिसमें इस प्रस्ताव को भी मंजूर कर लिया गया कि अगले ग्यारह चरण में चुनाव होंगे और बाकायदा इसकी शुरुआत जो है वो 24 सितंबर से लेकर के 12 दिसंबर तक होगा और बाकायदा इसका नोटिफिकेशन जो है वो 24 अगस्त को जारी हो जाएगा। आपको बता दें कि कुल 11 चरण में चुनाव होने हैं। 24 सितंबर से 12 दिसंबर के बीच में 11 चरण में चुनाव होना है। हम आपको उन तमाम चरणों के बारे में जिक्र कर देते हैं कि कब कब चुनाव होना है। सितंबर में 24 और 29 सितंबर, अक्टूबर में 8, 20, 24, नवंबर में 15, 24 और 29 तारीख को चुनाव होंगे और फिर दिसंबर में 8 और 12 तारीख को। इस तरीके से अब बिल्कुल सस्पेंस क्लियर हो गया है। नोटिफिकेशन 24 अगस्त को जारी हो जाएगा। कुल 11 चरणों में चुनाव होने हैं और बाकायदा जो है 24 सितंबर जो है प्रथम चरण का चुनाव होगा और अंतिम चरण का चुनाव जो है वो 12 दिसंबर को होगा। इसके साथ ही साथ बता दें कि 17 प्रस्ताव को मंजूरी मिली थी, जिनमें कई और महत्वपूर्ण प्रस्ताव रहे, जिसमें कि महंगाई भत्ता का एक मसला रहा था और इसके अलावा तीन विश्वविद्यालय खोलने की बात हुई थी। लेकिन हम आपको अब पंचायत चुनाव को लेकर जो और जरूरी इंफॉर्मेशन है आज हम आपको मुहैया कराएंगे। आपको बता दें कि कुल ढाई लाख पदों पर जनप्रतिनिधियों का चुनाव होना है, जिसमें मुखिया के आठ हजार पद हैं, सरपंच के आठ हजार पद हैं, वार्ड सदस्य एक लाख बारह हजार, ग्राम कचहरी पंच एक लाख बारह हजार, पंचायत समिति सदस्य ग्यारह हजार, जिला परिषद सदस्य ग्यारह सौ। इसके साथ ही साथ बता दें कि क्या कुछ गाइडलाइन जारी किया गया था चुनाव आयोग के द्वारा, पहले ही किया जा चुका है, जिसमें कोई भी जनप्रतिनिधि अगर जाति, धर्म, नस्ल, समुदाय व भाषा के आधार पर घृणा फैलाने की कोशिश करता है, अपने चुनाव प्रचार में धार्मिक स्थान, मंदिर, मस्जिद का उपयोग करता है या फिर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के बैनर का इस्तेमाल करता है, तो उसकी उम्मीदवारी रद्द की जा सकती है और जेल की हवा भी खानी पड़ सकती है। इसके साथ ही साथ इस चुनाव की खास बात यह होगी कि ये चुनाव ईवीएम पर होगा और इसमें बैलेट की छपाई भी होगी। उम्मीदवारों की सूची जारी होने के 48 घंटे के भीतर ही जो है बैलेट की छपाई होगी। तो इस बार अब पंचायत चुनाव को लेकर जो तमाम सस्पेंस थे, कयास लगाए जा रहे थे, वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। हमने तारीखों के बारे में बता दिया है कि कब से चुनाव होना है और अब बिहार में एक बार फिर से तमाम जनप्रतिनिधि जो लगातार कई महीनों से इस बात के इंतजार में थे कि कब पंचायत चुनाव होगा, शुरुआती दौर में अगर आप देखें तो फरवरी मार्च में ही कई जनप्रतिनिधि क्षेत्रों का दौरा करने लगे थे और सामाजिक कार्यों में हाथ बटाने लगे थे चुनाव को ध्यान में देखते हुए। लेकिन कोरोना ने उन तमाम तारीखों को कहीं ना कहीं टालने पे मजबूर कर दिया। पिछले दिनों भी तारीखों का ऐलान हुआ था, लेकिन उस वक्त ये आरोप लगा था कि आखिर जो गोपनीय पत्र है वो लीक कैसे हो गया। लेकिन अब प्रस्ताव पास कर लिया गया है और सब कुछ स्पष्ट हो गया है, सस्पेंस क्लियर है। पंचायत चुनाव के दौरान तमाम कोरोना के गाइडलाइन को फॉलो करने की बात कही गई है, क्योंकि कोरोना भी थमा नहीं है, तीसरी लहर आने की संभावना है। इसलिए चुनाव आयोग ने बाकायदा ये भी कहा है कि कोरोना प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए जो भी तमाम एहतियात हैं, सावधानियां हैं, वो लोगों की बरतनी है। और इसी दौर में जो है 12 दिसंबर को पंचायत चुनाव संपन्न हो जाएगा, 24 सितंबर को इसकी शुरुआत होगी।
आप देखते रहें Janta Junction, हम आपको बिहार की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।